हलो गाइस कैसे हो तो दोस्तों सबसे पहले आपको इस्क्रीन शॉट पर लगा कर दिखा दरहूं क्योंकि यह खली स्टाइम्स में आया है दोस्तों आप इसली पेपर में गौवर्मेंट का तो वीडियो लाश्ट देखना ताकि आपको पूरी ज्यानकारी मिल सके क्योंकि वर कराना है तो आपको यह तो दूसरी कंट्री जाना पड़ेगा ट्रैवल करके या अपने कंट्री वापस जाओ या फिर जो भी आसपास के जो भी कंट्री वहां पर एकजिट मतलब करना पड़ेगा पहले ऐसा नहीं था क्योंकि धाई साल से यह प्रॉब्लम नहीं था कॉब कोई का जो भीजा है वो तो अभी अपडेट नहीं हुआ इसलिए अभी तक चेल रहा है रेनवल करा सकते हो बड़ दोस्तों जिसे अब उधाभी का भीजा है सारजा का भीजा है जमान का भीजा है तो आपको बाहर मतलब दूसरे कंट्री में जाना ही पड़ेगा इसलिए सबसे सस्ता पहले तकि व्लाइट का टिकट महेंगा होता यह किसी भी कंट्री में आप जाओ तो फ्लाइट का टिकट तो महेंगा ही होगा बड़ दोस्तों आप बस से उमान जाकर फिर वापस रिटेन आ सकते हो क्योंकि उमान बोडर पर भी आपका पास्पोर्ट चेक होग तो अभी खलिफ टाइम्स के हिसाब से दोस्तो ट्राइवल एजेंट ने बात किया उसमें पता चला है कि दो दिन तक मतलब इतना आदमी लोग अवेर हो गया है कम खर्चे में बस से ट्राइवल करके ओमान जा रहा है और फिर ओमान से फिर यहां पर दुबई में आके अपना विजा रिन्वल करा ले रहा है तो यह सस्ता उपाय है दोस्तो और बिल्कुल सस्ता हो जा क्योंकि ओमान से यहां दुबई से ओमान जाने के लिए बहुत बस का किराया बहुत कम रहेगा और आप चाहो तो इस तरह से करा सकते हो क्योंकि गौश्खवरी दी है कि आप ऐसे भी नहीं तो गौवर्मेंट बोल भी सकते थी कि फ्लाइट से ही आपको यारपोर्ट से भी ही एकजिट करना पड़ेगा फिर आप यारपोर्ट से आओगे तभी आपको ऐसा मिलेगा बट ऐसा नहीं है आप बस से भी ओमान जा सकते हो और सिधा ओमान से यहां आने के बाद फिर आप दूसरा विजा लगा सकते हो मतलब रेनुवल करा सकते हो तो यह खुशखबरी था दोस्तों कि बहुत सारे लोग टेंशन में थे कि सायदा भी ऐसा होगा कि नहीं तो आप इजली तरीका और सस्ते में मतलब ज्यादा पैसा आपको लगेगा नहीं क्योंकि आप अ है दूसरी कंपनी में जोब लगानी है जॉब का चेंज करनी है तो दोस्तों आपका इंपलाइमेंट वीजा इहां से यहां change हो जाएगा आपको कोई अगर दूसरे company में job change करना चाहते हैं तो उनको बाहर जाने की जरूरत नहीं है यहां से यहां job असानी से change कर सकते हैं तो यह update था दोस्तों मैं सोचा आप लोग के साथ share करूँ और जो भी सवाल है कुछ confusion है तो चलता है वीडियो पर में चारंग का code आगा उस code के साथ comment करो आ आपको पता है कि कोई में रहते साथ है हम लोग यह इतना काम में भीजी हो जाते हैं तो हम लोग को time नहीं मिल पाता है इसलिए मैं आपको reply दिने में थोड़ा time लगाता हूं बट मैं कोसिस करता हूं कि आपको reply कर दूए मिलता हूं ने update के साथ जब तक जैहन